आज की वीडियो में हम जानने वाला है कि importance of SGOT SGPT in your liver, in your body. तो हम देख लेते हैं कि सबसे पहले हम जानेंगे sgot, जिसको हम एएसटी के नाम से भी जानते हैं। ये एक तरह का लीवर असेसमेंट टेस्ट जब किया जाता है, लीवर फंक्शन जब टेस्ट किया जाता है तो उसमें पाया जाता है। This is elevated can indicate liver damage or disease, but SGOT is also found in other organ like the heart, muscles, and so it not slowly especially to the liver disease. Actually होता क्या है कि जो लीवर डिसीज, जो sgot होता है ये हमारे लीवर के अंदर पाया जाता है और इसका वैल्यू जो होता है ना वो इंडिकेट करता है कि आपके लीवर में किसी तरह का डिसीज हुआ है, लेकिन जो sgot होता है ये हमारे हार्ट में भी और मसल में भी पाया जाता है। तो, तो डॉक्टर को इसके लिए और भी पैरामीटर की जरूरत पड़ती है आइडेंटिफाई करने के लिए कि एक्चुअली में sgot का जो रेंज बढ़ा हुआ है क्या ये लीवर की डैमेज वजह से बढ़ा हुआ है या उसको मसल्स में या फिर उसके हार्ट में कोई अन्य तरह की प्रॉब्लम हुआ है। ये डायग्नोसिस करने के लिए भी काम आता है कि जब भी इसका रेंज अगर हाई होता है तो उस कंडीशन में हम देख सकते हैं कि व्यक्ति को शायद हेपेटाइटिस हुआ हो, सिरोसिस हुआ हो या लीवर एक्सीमा एक्सीमिया अगर हुआ हो तो उस कंडीशन में भी बढ़ जाता है। हम मॉनिटरिंग करते हैं sgot लेवल को, ये हेल्प करने में ट्रैक कर, ये ट्रैक हेल्प करने में आ, मदद करता है कि लीवर डिसीज में या किसी तरह के रिस्पॉन्स अगर कोई ट्रीटमेंट अगर चल रहा है तो उस आधार पे इसकी जो वैल्यू है वो कम ज्यादा हो रही है कि नहीं हो रही है। तो बेसिकली आप देखोगे जो sgot होता है ये हमारे लीवर के अंदर पाया जाता है, मसल्स में और हार्ट में पाया जाता है। इसका रिजल्ट ये डायग्नोस करने में मदद करता है कि आपको किसी तरह की कोई क्रोनिक बीमारी तो नहीं है, या आपको हेपेटाइटिस तो नहीं है, सिरोसिस तो नहीं है, या लीवर में किसी तरह की कोई इन्फेक्शन तो नहीं है। साथ ही साथ मेडिसिन अगर कोई चल रहा है तो उस मेडिसिन के प्रभाव को ये रिस्पॉन्ड करके बताता है कि इस मेडिसिन से आपको कोई बेनिफिट मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है। नेक्स्ट हम देख लेंगे sgpt। sgpt क्या होता है कि ये एक आ, इसको हम एएलटी के नाम से जानते हैं और ये लीवर टेस्ट में मोर स्पेसिफिक टेस्ट होता है जो कि हमारे लीवर की डायग्नोसिस को पता करने के लिए मदद करता है। एक्चुअली इसकी वैल्यू से हम ये पता लगा सकते हैं कि आपके लीवर के अंदर किसी तरह का कोई इन्फ्लामेशन तो नहीं हुआ है या हेपेटाइटिस या कोई फैटी लीवर तो नहीं चालू हो गया है जिसकी वजह से sgpt का रेंज बढ़ जाता है। मॉनिटरिंग करने के लिए हमें sgot और L G, S G T, A L T level को हमें दोनों को एक साथ मॉनिटरिंग करना पड़ता है और फिर हम देख के और फिर जो लीवर का जो टेस्ट होता है यानी कि sgot और sgpt के आधार पर फिर हम लीवर की हेल्थ के बारे में जानकारियाँ ले सकते हैं। तो बेसिकली जो sgot sgpt होता है हमारा लीवर के बारे में ये दर्शाता है कि आपके लीवर की कंडीशन किस तरह से है।